दोस्तों आज की कहानी है सासुमा क्या बहुआं को आराम करने का हक सिर्फ माएके में ही वोता है ससुराल में नहीं दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर आपने सेनल को सबस्क्राइब नहीं किया उतों कर लेजिए ताकि आपके पास पहुं सके अर नया वीडियो क्या हुआ सुन्दा अभी तक तुम उठी नए अमिता जी ने अपनी बव से पूसा हाँ मा जी तब यत खराबे सिर्वी दर दे रहा हैं उठने की हिमत नहीं हो रही है ये सारे बहाने अपने माय के में दिखाया करो या ये सब नाट करने की जरूत नहीं अपने मन से नहीं लगता तुम्हें बेटी दामान घर आई हुए है तुम तब्यत खराब का बहाना बना कर आराम कर रही हो सलो उटो जल्दी से दवाई खाओ और काम पर लगो सुन्दा को डारते वे अमिता जी ने का अमिता जी के पीसे उनके दामान बाबू विशाल जी खड़ेते सारा नजारा अपनी आखों से देख सुकेते और कान से सारी बाते सुन सुकेते अपनी सासु मा का सुन्दा भावी के परती ये वेवार सैदुआ ने कभी सपने में भी नहीं सोसा था बहुत इज़त करते थे विशाल जी अमिता जी और सुन्दा भावी की पराजना साते हुए भी वो सुब ना रह सके मा जी आप भूल रही है कि आपकी बेटी भी हमारे घर की बहु है मेरे सामने आप भावी जी के साथ इतनी कटोरता के साथ वेवार कर रही है जरावनी बेटी लता से फूसे जरा सी सीक आने पर भी मेरी मा कैसे उसको प्यार से फूस्ती है कि तुमारी तवित खराब तो नहीं सोड़ दो काम जओ आराम करो क्या बहुआ को आराम करने का हक सिर्फ माएके में ही होता है सुसुराल में नहीं यां तो सुन्दा बावी बिमार पड़ी है और आप उनसे काम करने के लिए कर रही है क्या एक बहु के लिए इतनी कटोर बावनाई हो जाती हैं बच्चे हो या बड़े सभी को प्यार की जर्वत होती है ऐसे समय में आप अगर सुन्दा बावी के सर पर हात भी फेर देती तो उन्हें आराम मिल जाता पर आपकी बातों से तो सैद उनकी आत्मा भी सलनी हो गई होगी सलोल लता अभी के अभियव में इस घर में एक पल भी नहीं ठेर सकता जहां लोगों के दिलों में इंसानियत और मानवता नहीं है उस घर में मेरे लिए रुकना एक सजा के समाने आज अपने ही दामान के सामने अस्ती सहरा आ गया था अमीता जी का ना तो उनसे कुछ कहते बन रहा था और नहीं कुछ सूज रहा था वही दैनिक द्याबल पर सुन्दा के पती राज भी बैटे हुए थे मनी मन उन्हें भी आतम गलानी हो रही थे आकिर उन्हें के साथ तो गठ बंदन हुआ था सुन्दा का अगनी को साक्षी मान कर सुक दुख में साथ निबाने क वादा किया था वह ने पर आज तक उसके दुखों पर दियानी कहा दिया उनकी आखों के सामने वह नजारा घुम गया जब लटा की सगई वह रही थी सारे मेमान गर पर आई वे थे मुश्किल से से महीने की ही तो थी सुन्दा और राज की बैटी यंसी उसके बाद भी सु आणा बनाना इतना आसन नाव था लेकिन मजाले की सुंदा के सेरे पर सीकन भी आई हो लता की संसुराल वालों की नजरों में सुंदा की एक जिम्मे दारबहू की सबी बन गई थी विशाल जी ने भी सब कुस अपनी आखों से देखा था इसलिए अज अमीता जी का सुदा बाबी के लिए इस तरह से बोलना विसान जी सयन नहीं कर पाए जा, सुन्दा के लिए राज को बोलना सहिए थावा विसान जी ने आवाज उटाई विसान को रोकते हैँ, राज ने कहा रुख जाए विशाल जी आज आपकी एक आवाज ने मुझे मेरी गलतियों का एसास दिला दिया। सबसे बड़ी गलती तो मेरी हैं जो मैं ही अपनी पत्नी को आज तक उपेक्षित करता रहा। सैदम पुरुसों को यहीं मान सिखता होती हैं कि बहुत परिवाल वालों की सेवा के लिए ही होती हैं उनके दुख से हमें क्या वास्ता। आज से और अभी से आपके सामने में ये वादा करता हूँ कि अपनी पत्नी के सुक और दुख दोनों में मेरी बराबर की साजेदारी होगी। आप इस तरह नाराजो कर मत जाये मुस्कुराते हुए। विशाल जी ने राज को गले से लगा लिया और का कि अच्छी बातों की सुरुआत तुरंत उन्न सही सली आजम दोनों रस्वई में सलकर। सुन्ददा भावी के लिए साई नास्ता बनाते हैं अब गर की बहु को ससुराल में भी आराम करने की इजाद दे क्यूं साले साब सही कहाना मैंने अमिता जी भी अपनी भूल सुधारने के लिए सुन्दा के सर पर प्यार से हाथ प्या रही थी और अब जग अपने किये हुए विवार पर मननी मन सर्मिदा हो रही थी